नमस्कार दर्शकों, INBCN NEWS में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि गुड़ी पाड़वा का पर्व नजदीक आने वाला है और इस गुड़ी पाड़वा को पूरे महाराष्ट्र में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। पर इस गुड़ी पाड़वा के पर्व को क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे क्या इतिहास है और किस तरह इसे मनाना चाहिए और किस तरह इस दिन पूजा अर्चना करनी चाहिए, इन सभी बातों को जानेंगे आज के हमारे इस स्पेशल कार्यक्रम में। नमस्कार, मैं अक्सा वहीद अंसारी और आप देख रहे हैं BC न्यूज। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो गुड़ी पाड़वा के इस महत्व को और किस तरह इसे मनाना चाहिए, इन सभी बातों पर हम चर्चा करेंगे, जिसके लिए हमारे साथ अभी इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर श्रद्धानंद मोहन महाराज जी।
नमस्कार।
सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो महाराज जी, सबसे पहले ये दर्शकों को समझाइए आप कि गुड़ी पाड़वा का पर्व क्या है और इस दिन का महत्व क्या है।
देखिए, ये जो गुड़ी पाड़वा जो अपना पर्व है, ये गुड़ी पाड़वा हमारे सनातन हिंदू सनातन धर्म का नया साल माना जाता है। हमारे भारतवर्ष के लिए नया साल मना मना माना जाता है। आ, जैसे कि आप जानते हैं कि ये नया साल नया पाश्चात्य कैलेंडर का जो नया साल होता है, ये एक जनवरी से होता है, जब पौष मास में चालू होता है। उस दिन ठंडी होती है, अंधेरे में बारह बजे मनाते, वो हमारा संस्कृति नहीं है। हमारे भारतवर्ष का संस्कार है ये चैत्र मास के शुक्ल पक्ष के प्रतिपदा को अपन हम जो गुड़ी पड़वा मनाते हैं। इस दिन आप देखो पूरा हमारा धरती पूरा वसंत ऋतु में रहता है, नया पेड़ पत्ते में खिलते हैं, पेड़ पौधे में पत्ते खिलते हैं, फूल खिलते हैं, फल खिलते हैं। तो ये एक संपन्नता, खुशी का माहौल रहता है वसंत ऋतु में। इस वसंत ऋतु में चैत्र मास में प्रतिपदा शुक्ल पक्ष के प्रतिपदा को हम गुड़ी पड़वा मनाते हैं। देखिए, इस गुड़ी पड़वा को जैसा हम मानते हैं, जैसा हमारे महाराष्ट्र में गुड़ी पाड़वा बोला जाता है इस दिन को, और कर्नाटक में युगादी बोला जाता है, आंध्र प्रदेश में इसको उगादी बोला जाता है, और सिंधी समाज के अंदर इसको चेटी चंड बोला जाता है। जैसे झूलेलाल महाराज से इसको एक ये रहता है, इसका संबंध रहता है। और असम में बिहू मानते हैं इसको, और पंजाब और कोई अपने उत्तर भारत के कई भागों में इसको बैसाखी के रूप से माना जाता है। देखिए, ये जो पर्व है, ये हमारा जो हिंदू सनातन धर्म के लिए पहला साल का पहला महीना होता है। यहाँ से हमारा साल का गिनती चालू होता है, पहला महीना होता है वैशाख मास अपने लिए और चैत्र मास अपने लिए। और ये जो अपना साल मनाते हैं हम लोग, इसमें पंचांग का नया निर्माण होता है और इस चैत्र मास के इस शुक्ल पक्ष के प्रतिपदा को जो गुड़ी पड़वा मनाते हैं, इसमें एक पौराणिक कथा ऐसा है कि ब्रह्मा ने काल का गणना इस दिन से ही शुरू किया। दूसरा भगवान राम वाली नाम का वानर राज जो बहुत आतंक आतंक मचा रहा था अपने दक्षिण भारत में, उनको मारकर सुग्रीव को उन्होंने सिंहासन पे बिठाया वानर राज के गद्दी पे, एक दिन होता है। दूसरा, भगवान राम रावण को मारकर अयोध्या में आए, उनका राजपोशी, ताजपोशी हुआ इस दिन, ये भी माना जाता है। और और एक माना जाता है कि शालीवाहन नाम का एक राजा थे, उन्होंने जब हन नाम के एक समुदाय के लोगों ने उनके बेटे पे या उन पे आक्रमण किया, तब शालीवाहन राजा ने क्या करते हैं, उनके पास कोई ज्यादा योद्धा नहीं थे, तो मट्टी के पुतले तैयार किए उन्होंने। मट्टी के पुतलों में जान भरकर उन्होंने उसको एक अपना आ, सेना बनाकर उस सेना से उन राजाओं को हराया। ये एक शालीवाहन, उसे शालीवाहन शका बोलते हैं, विक्रम संवत। विक्रम संवत भी हम बोलते हैं, विक्रम संवत यानी 2080 विक्रम संवत है ये। और आपको एक जान के एक हमारे को हमारे हिंदू हिंदू शास्त्र में बोला जाता है कि विक्रम संवत ये विक्रमादित्य राजा से गिनती में लाया जाता है, नौ वर्ष को माना जाता है। और देखो इस कल इसमें अपना नए संवत्सर में, इस नए नए संवत्सर का नाम है शोभन नाम का संवत्सर है। हालांकि पुराना संवत्सर जो था शुभकृत नाम संवत्सर था, ये शोभन नाम का संवत्सर शुरू हो रहा है। और ये भी आपको एक जानकारी के लिए बताता हूं दर्शकों, हमारा जो कलयुग, देखो चार युग है, सतयुग है, त्रेता युग है, द्वापर युग है और कलयुग है। ये हमारे कलयुग चालू होकर हमारे पंचांग में गणना है, हमारे हिंदू शास्त्र में गणना है कि ये कलयुग अपना चालू होकर प्रारंभ होकर 5124 साल हो गए, यानी हम कलयुग के 5124वें साल को जी रहे हैं, अभी जिएंगे यहाँ से। और अपना जो आ, आ, ये नवा नया संवत्सर है, इसका नाम है शोभन नाम संवत्सर। देखिए हर संवत्सर, संवत्सर नहीं एक साल, हर संवत्सर का एक राजा, एक मंत्री, धान्याधिपति, सस्याधिपति होता है। अभी इस संवत्सर का जो राजा है बुध है, मंत्री शुक्र है और धान्याधिपति आकर शनि है, सस्याधिपति आके सूरज है। देखिए अभी इस संवत्सर का राजा बुध ग्रह होने से वाणिज्य क्षेत्र में, मीडिया के क्षेत्र में, कॉमर्स में, फॉरेन ट्रेड में या जो बिजनेस में जो लोग इन्वॉल्व है उनको संपन्नता मिलेगा। और देश के अंदर सारे हमारे इस धरती के ऊपर वाणिज्य को लेके यानी बिजनेस को लेके, कॉमर्स को लेके डेवलपमेंट बहुत सारा होने वाला है। देश विदेशों में कॉमर्स को लेके बहुत सारे डील्स होंगे, उसके चलते बहुत सारे युद्ध समाप्त होने का एक योग बनता है। और शुक्र मंत्री होने के चलते इस संवत्सर में कॉस्मेटिक्स हो गया, अपने फैब्रिक्स हो गया और टेक्सटाइल्स हो गया, मीडिया हो गया और फिल्म लाइन हो गया, इसमें बहुत सारे यथेच्छ आपको बहुत डेवलपमेंट या उसमें बढ़ोतरी देखने को मिलता है। और मीडिया क्षेत्र के लोगों में भी काफी सारा एक नया इंथुजियाज्म काम के लिए देखा जाएगा, नए डेवलपमेंट होंगे देश में।
और बहुत सारे फ्यूचर प्लान्स यानी कैसे अभी वेजिटे वेजी वेजिटेरियन को लेके, आप अपना नेचुरोपैथी को लेके, आयुर्वेद को लेके बहुत सारा डेवलपमेंट होने वाला है इसमें। और देखिए, ये जो हम गुड़ी पड़वा मनाते हैं, इसका सांकेतिक रूप क्या है? जैसे हम गुड़ी बांधते हैं, उसमें बाँस का डंडा होता है, ऊपर एक चांदी का तांबे का लोटा होता है, उस पर हम स्वास्तिक का निर्माण करते हैं और आम के पत्ते बांधते हैं उसको, नीम के पत्ते, नीम के फूल होते हैं और फूल का माला होता है, बताशे का माला होता है। सांकेतिक सांकेतिक रूप क्या है इसका? जो बाँस का डंडा बांधता है वो शुभता और स्थिरता का कारक है। और जो हम तांबे का चांदी का लोटा रखते हैं वो आकर परिपूर्णता का संकेत है, जिसमें हम स्वस्तिक बनाते हैं, गणेश को बनाते हैं, तो हमारे जीवन में शुभता आने दे, परिपूर्णता रहने दो करके। और ये जो हम नीम के पत्ते बांधते हैं, ये नीम के पत्ते आकर स्वास्थ्य, सुचिता और अपना स्वच्छता और हाइजीन, हेल्थ, आरोग्य को दर्शाता है, सच्चाई को दर्शाता है और जीवन में सत्य को प्रामुख्यता देना करके बताता है। और जो आम के पत्ते बांधते हैं, जो आम के पत्ते संपन्नता, ऐश्वर्य, जीवन में मिठास, जीवन में थोड़ा खट्टा मीठा पल रहते हैं, उसको हमने हमने थोड़ा सा बर्दाश्त करना है। और सारे जीवन को हमने बर्दाश्त करते हुए हँसते हँसते जो भी जीवन में परमात्मा ने दिया है उसको हँसते हँसते हमने उसको एक्सेप्ट करते हुए, अपनाते हुए जीवन में चलना है करके। और जो फूल का माला बांधते हैं, ये फूल का माला जो रखते हैं वो वो शुभता और विजय का कारक है। जो रेशम का कपड़ा होता है गुड़ी में, जो बांधते हैं हम ध्वजा के रूप में, वो रेशम का कपड़ा आकर ऐश्वर्य, संपन्नता, खुशहाली और धन धान्य से संपन्नता घर में दिखाता है, हमारे परिवार के अंदर संपन्नता, खुशहाली दिखाता है। और जो बताशे का माला हम बांधते हैं वो जीवन में मिठास है, मधुरता है, प्रेम है, विश्वास है, इन सारी चीजों का गुड़ी दिखाता है। गुड़ी यानी कैसा मतलब है? गुड़ी यानी ध्वज, ध्वज यानी विजय का पताका, बुराई पे अच्छाई का जीत। पाड़वा यानी जो प्रतिपदा को शुक्ल चैत्र के शुक्ल पक्ष के प्रतिपदा को पाड़वा बोला जाता है।
गुरुजी ने बहुत ही अच्छे तरीके से बताया और ये खुशखबरी ही मानी जानी चाहिए कि आने वाले समय में ये गुड़ी पाड़वा जो पर्व है बहुत कुछ लेकर आया है देश के लिए। जैसा कि महाराज जी ने बताया कि आर्थिक तौर पर कॉमर्स के क्षेत्र में, बिजनेस के क्षेत्र में हमें काफ़ी लाभ होने जा रहा है। और महाराज जी ने ये भी बताया कि इस पूजा में जो विधि की जाती है उसको किस तरह से की जानी चाहिए। तो महाराज जी, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि इस बार गुड़ी पाड़वा में किस तिथि में पूजा करनी चाहिए और किस तरह की जानी चाहिए?
देखिए, ये गुड़ी पड़वा जैसा हम महाराष्ट्र में मनाते हैं, ये शोभन नाम का एक संवत्सर है। ये शोभन नाम का संवत्सर, देखो हर संवत्सर का आपका गुण रहता है। देखिए, जब आप दर्शकों को याद कर सकते हैं, इससे दो साल पहले प्लवनामा संवत्सर था। प्लवनामा संवत्सर में ही corona का विस्फोट हुआ था। प्लव यानी कैसा? खोदना, छेदना, चीजों को तोड़ना, तो corona उधर उद्भव हुआ। प्लव प्लव के बाद 2022 में जो शुरू हुआ वो संवत्सर था अपना शुभकृत। देखिए अब पिछले साल देखिए corona बिल्कुल ना के बराबर हमारे देश में हो गया, वैक्सीनेशन हुआ, जो भी अच्छा कार्यक्रम हुआ, लेकिन उसके चलते देश के अंदर अपना corona का नामो निशान मिटा, डेवलपमेंट हुआ, हर क्षेत्र में अपने डेवलपमेंट देखने को मिला। अभी शोभन नाम का जो संवत्सर है 2023 वाला, इसके अंदर जो हमने पिछले साल 2022 में जो हमने मेहनत किया, परिश्रम किया, उसको लेके इस साल में बहुत अच्छा अपने को परिणाम देखने को मिलेगा और शुभ कार्य होंगे, देश में भी शुभता बढ़ेगा, अच्छे इन्वेस्टमेंट्स होंगे, फॉरेन इन्वेस्टमेंट ज्यादा होगा, ट्रेड बढ़ेगा। फार्मर्स को लेके थोड़ा सा झमेला हो सकता है क्योंकि सस्याधिपति अपना सूरज है, धान्याधिपति शनि है। धान्याधिपति शनि होने के नाते क्या होता है, थोड़ा सा डायरी प्रोडक्ट में इसमें उसमें थोड़ा कमी रहेगा, लेकिन टेक्सटाइल इंडस्ट्री जैसा शनि कॉटन को दिखाता है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री बढ़ चढ़ के आगे बढ़ेगा। सस्याधिपति सूरज होने के नाते सूरज संबंधी जो धान्य है यथेच्छ रूप से बहुत अच्छे रूप से बढ़ेगा, लेकिन एक दो धान्य में थोड़ा कमी हो सकता है। कभी कभार थोड़ा सा अतिवृष्टि आना, थोड़ा बारिश ज्यादा होना, कभी कभार थोड़ा सा कम होना, ये थोड़ा संभावना है, लेकिन ऑल ओवर बोला जाए ये साल बहुत अच्छा रहेगा। रही बात देखो गुड़ी पड़वा हम कैसे मनाना चाहिए, सवेरे शुद्ध ना जल से नहाकर नहाते समय श्री गंगे श्री गंगे बोल के नहाना चाहिए। नहाने के बाद हमारे मंदिर में दिया बत्ती करना चाहिए, फूल चढ़ाना चाहिए, भगवान को अभिषेक करना चाहिए, घर के बाहर रंगोली डालना चाहिए। फिर बाद में हमने अभिषेक करने के बाद भगवान को जो स्तुति मंत्र को पाठ करने के बाद गुड़ी बांधना है। उस गुड़ी उस गुड़ी के अंदर एक बांस का डंडा होता है, उसमें रेशम का कपड़ा होता है और हम ऊपर से एक तांबे का लोटा लगाते हैं, स्वस्तिक बनाते हैं और उसके ऊपर हम लोग अंदर थोड़ा आम के पत्ते बांधते हैं, नीम के पत्ते बांधते हैं, नीम के फूल बांधते हैं और उसके ऊपर फूल का माला और अपना बताशे का माला चढ़ाते हैं। ये सारा गुड़ी पड़वा का मने का पर्व है। फिर गुड़ी को हमने पूजा करना चाहिए, गुड़ी को हमने पान सुपारी रखकर, केला रखकर, नारियल रखकर पूजा करके, नारियल फोड़ के गुड़ी को भी हम लोग अर्पण करना चाहिए। तांबुल मंदिर में भी, हमारे घर के मंदिर में अर्पण करना चाहिए। मीठा बनाते उस दिन, बच्चे नए नए कपड़े पहनते। और देखिए विशेष करके क्या है, गुड़ी पड़वा के दिन हम तो ये पूरन पोली मनाते हैं, केसर का श्रीखंड बनाते हैं, सब बनाते हैं, लेकिन क्या नहीं करना चाहिए। देखो गुड़ी पड़वा के दिन कभी भी फटे हुए कपड़े नहीं पहनना चाहिए, गंदे मेले कपड़े बिल्कुल नहीं पहनना चाहिए, दारू दारू या फिर व्यसन, नॉनवेज, अंडा वंडा सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि नया साल रहता है ये। और इस साल में जो हम करते हैं वो हम पूरा साल अपने को साथ देता है, इसीलिए इस गुड़ी पड़वा को पर्व को मनाते हैं। और जो छोटे रहते हैं घर में पूजा पाठ करने के बाद अपने माता पिता का बड़ा बड़ों का चरण छूकर आशीर्वाद जरूर ले और भगवान के दर्शन करें मंदिर जाकर, और हो सके तो गरीब बच्चों में मिठाई बांटें। हमारे से जो कम है, जिनका औकात यानी इनकी शक्ति कम है, उनको मदद जरूर करें गरीबों में। ये गुड़ी पड़वा के दिन करेंगे तो बहुत अच्छा है। और दूसरा देखो क्या कर सकते हैं इसमें, गुड़ी पाड़वा के दिन हो सके तो कोई धर्मशास्त्र का पाठ करे, रामायण का, गीता का, भगवत गीता का पाठ करेंगे तो बहुत अच्छा है। और देखो ये गुड़ी पाड़वा और एक इतिहास में इस पे ऐसा है कि जो होली के दिन होता है ना, होली के दिन भगवान शंकर ने कामदेव को जलाया था, इसलिए उसमें होली जलाया जाता है और ये को होली का अपना प्रहलाद का होली का दहन का होता है। लेकिन जो कामदेव को जलाया था भगवान शंकर ने, एक गुड़ी पाड़वा के दिन उनको नया शरीर मिलता है, भगवान कृष्ण के रूप में वो जन्म लेते, प्रद्युम्न के रूप में जन्म लेते हैं। इसके लिए भी गुड़ी पाड़वा का एक प्रामुख्यता है शास्त्रों में। देखो अभी ये गुड़ी पाड़वा का हम तो जान रहे हैं, लेकिन हमारा जो कार्यक्रम है भविष्य दर्शन कार्यक्रम ये भविष्य का है, ये हमने जानना है कि ये बारह राशियों के लिए ये, ये जो नया पर्व है, शुभ शोभन नाम संवत्सर है, नया साल जो है, इस संवत्सर से अगले संवत्सर का कैसे जाने वाला है। देखो देख पहले जानते हैं एक संक्षिप्त में एक सारी राशियों के लिए। मेष राशि, मेष राशि के लिए ये साल अच्छा रहेगा। मई के महीने के बाद नया प्रगति उन्नति देखने को मिलेगा, नया भाग्योदय होगा। तबियत के ऊपर थोड़ा ध्यान रखें, स्वास्थ्य के ऊपर ध्यान रखें, पार्टनरशिप्स बढ़ेंगे, पति पत्नी में सहयोग संयम संयम बना के रखें, पति पत्नी के अंदर सहयोग अच्छा रहेगा, प्यार मोहब्बत बना रहेगा। वृषभ राशि, वृषभ राशि के लिए देखिए गुड़ी पाड़वा का पर्व अच्छा लेकर आएगा, शुभ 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 वार्ता लेकर आएगा उनके लिए। नए चीजों पे खर्चा होने का योग है, शुभ कार्य पे खर्चा होने का योग है, नए कामकाज में कीर्ति मान स्थापित करेंगे, मेहनत ज्यादा करेंगे, दोस्तों से जो इनबिल्ट मिलेगा या दोस्तों के जो कम्युनिकेशन वो ज्यादा बढ़ेगा। नेक्स्ट है अपना मिथुन राशि। देखिए मिथुन राशि वालों के लिए गुड़ी पाड़वा नया काम को शुरू करने का योग बनता है, फैशन इंडस्ट्री वालों को बहुत अच्छा रहेगा और नया मकान, नया वाहन, नया कुछ खरीद खरीदारी करने का मिथुन राशि वालों को योग बनता है। हालाँकि थोड़ा सा गुरु चंडाल योग के चलते दोस्तों के साथ सोच समझ के थोड़ा मूवमेंट करें तो अच्छा है आ, मिथुन राशि वाले। और कर्क राशि वालों के लिए है ये साल बहुत अच्छा रहेगा, बशर्ते थोड़ा सा कामकाज में थोड़ा मंदी दिखाई देगा मई के बाद। क्या करना, कैसे करना, क्या नया काम कैसे शुरू करना, थोड़ा सा कंफ्यूजन रहेगा उनको, असमंजस बना रहेगा जीवन में। लेकिन ऑल राउंड देखा जाए कर्क राशि वालों के नया काम और अपने बॉस की तरफ से उनको फायदा होना, नया कोई गुरु का भेंट होना, नया कोई काम जो उन्होंने सोच के रखा है जो हो नहीं रहा था वो उसका संपन्न होने का योग बनता है। थोड़ा सा गाड़ी सोच समझ के चला है और किसी को गारंटी या श्योरिटी देने से दो बार दस बार सोच कर करे तो कर्क राशि वाले अच्छा है। अगला है अपना सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए यह संवत्सर अच्छा रहेगा, जो रिसर्च के क्षेत्र में है उनके लिए बहुत फायदेमंद रहेगा। जो पानी से संबंधित तरल तरल पदार्थों से संबंधित जो काम करते हैं, लिक्विड जो प्रोडक्ट से काम करते हैं सिंह राशि वाले, उनके लिए बहुत फायदा रहेगा ये साल। और नया कोई काम शुरू करेंगे, उनके बॉसेस हो गए, उनके सुपीरियर्स वगैरह बहुत फेवर करेंगे। पिता के स्वास्थ्य को लेके थोड़ा परेशानी रहेगा उनको। और जो उन्होंने पुराने पैसे अटके पड़े, उनके पुराने पैसे नहीं मिल रहे, वो सारे पैसे उनको मिलने के योग बनते अगर प्रयत्न करेंगे तो सिंह राशि वालों को।
देखिए, कन्या राशि वाले के लिए जानते हैं ये संवत्सर कैसे रहेगा। कन्या राशि वालों के लिए ये संवत्सर मिला जुला रहेगा। हालाँकि पहले वाले भाग में एक पाँच छः महीना पहले उनको थोड़ा अच्छा फ़ायदा रहेगा, उसके बाद थोड़ा सा कामकाज में दिक्कत हो गया, परेशानी हो गया और उनके बातों को गलत समझना हो गया, या उन वो जो करना चाहते हैं वो सही नहीं होना, या वो बैकफायर आने, उनको उस चीज़ का उल, उल्टा परिणाम मिलने का योग बनता है कन्या राशि वालों को। तो परिवार के अंदर बात करने के पहले सोच समझ के बात करें, हम क्या बात कर रहे हैं, कैसे किससे लिए बात कर रहे हैं, थोड़ा बात करने पहले सोच समझ के बात करें कन्या राशि वाले अच्छा रहेगा, क्योंकि कंफ्यूजन बहुत होने वाले कन्या राशि को लेके। और कन्या राशि वाले को एक मैं बोलना चाहूंगा कि हालांकि ये गुड़ी पड़वा जो है अपना साढ़े तीन मुहूर्त में से एक है, बहुत महत्व है इस चीज का, लेकिन ये गुड़ी पड़वा के यानी ये पूरा संवत्सर, ये अपना 2023 वाले मई से, ये मार्च से लेके दो हज़ार तेईस, दो हज़ार चौबीस मार्च के बीच, बीच में इन्होंने सोच समझ के कोई भी नया काम चालू करना चाहिए, किसको गारंटी नहीं देना चाहिए, श्योरिटी नहीं देना चाहिए, गाड़ी बहुत सोच समझ के चलाना चाहिए, अपने पेट को ध्यान, पेट संबंधी समस्या होगा तो ध्यान देना चाहिए, और किसी के पैसे के लेन देन अगर करेंगे सोच समझ के करें, प्रॉपर्टी बेचना या खरीदना दस बार सोच समझ के करें तो बेहतर रहेगा, नहीं तो अटकेंगे, फंसेंगे, परेशान होंगे। अगला है अपना तुला राशि। तुला राशि के लिए ये संवत्सर मिला जुला रहेगा। हालांकि सेकंड पार्ट जो संवत्सर का छह महीने के बाद बहुत अच्छा रहेगा तुला राशि वालों के लिए, कामकाज बनेंगे और पैसे पाने का अच्छा उनको एक लेन देन में अच्छा फायदा रहेगा, आ, नया पार्टनरशिप बनेगा, नया कामकाज बनेगा उनके लिए, और थोड़े छोटे मोटे बीमारियां जो झेल रहे हैं उस पर थोड़ा सा ध्यान देना है। बाकी कर का तुला राशि वालों के घर में संतान प्राप्ति का योग बनता है, पूर्व पुण्य का लाभ होगा उनको, और जो लोग शेयर मार्केट से संबंधित हैं उनके लिए बहुत फायदेमंद रहेगा तुला राशि वालों के लिए। अगला अगला है अपना वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए देखिए ये संवत्सर मिला जुला रहेगा। हालांकि शनि का ढैया के चलते और ये संवत्सर मीन राशि में हो रहा है तो उसका संवत्सर का लाभ तो मिलेगा, लेकिन गुरु मेष राशि में आने के चलते रिश्तेदारों में अनबन हो गया, कामकाज में अड़चन हो गया, आ, जिसको कर्जा दिए हुए पैसे लेने में दिक्कत है ना, किसको हम कर्जा दे देते हैं वो पैसा वापस नहीं देगा तो उसके लिए घूमो फिरो ये चिंता। लोन सोच समझ के उठाएं, जितना आपको लोन है उतना ही लें, ज्यादा अगर आप लोन लेते हैं तो आप परेशानी में जाने का निश्चित है। वृश्चिक राशि वालों के लिए सोच समझ के करें, गाड़ी बहुत सोच समझ के चलाएं। और जिन वृश्चिक राशि वालों को लिवर संबंधित, पेट संबंधित समस्याएं, वो बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा। या जिन वृश्चिक राशि वालों को पहले जॉन्डिस हो चुका है उनको फिर से ये चीज होने का योग बनता है, सोच समझ के पानी पीजिएगा, कृपया ध्यान दे। अगला है अपना धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए देखिए ये जो संवत्सर है बहुत अच्छा रहेगा, हर मायने में उनको अच्छा रहेगा, नया नया काम बनेगा, जो जो सोच के रखा है वो काम बनेगा, जो उन्होंने सोचा नहीं है out of the blue sky उनको ऐसे ऐसे लक फेवर करेगा, बहुत अच्छा लक फेवर करेगा। ध्यान इतना ही देना है धनु राशि वाले, उनके संतान संबंधित थोड़े से कष्ट रहेंगे, संतानों को कष्ट हो गया, संतानों की वजह से कष्ट हो गया, ये चांसेस हो सकता है धनु राशि वालों के लिए, इस पे थोड़ा ध्यान देना जरूरी है धनु राशि वाले।
और धनु राशि वालों को मैं इतना ही बोलूँगा कि इस संवत्सर के अंदर थोड़ा सा अपना दोस्तों के जो उठते बैठते हैं उनके बीच में थोड़ा सा तालमेल बना के रखें ना तो दोस्तों के बीच में कंफ्यूजन होने का योग बनता है। अगला है अपना मकर राशि। देखो मकर राशि वालों को ये संवत्सर बहुत मिला जुला रहेगा, बहुत अच्छा नहीं बोला जा सकता। हालाँकि थोड़ा सा घर घर गृहस्थी में के अंदर थोड़ा परेशानी, माता के स्वास्थ्य को लेकर परेशानी और थोड़ा सा अपना कामकाज में मंदी दिखाई देगा। लेकिन अगर थोड़ा पुरुषार्थ करेंगे, मेहनत करेंगे, गुरु के मंदिर जाएँगे गुरुवार को, हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे तो मकर राशि वालों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। साढ़े साती चल रहा है, उसी लिए साढ़े साती में आप हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। अगला है अपना कुंभ राशि। देखो कुंभ राशि वालों के लिए ये संवत्सर अच्छा रहेगा, नया कामकाज होगा, नया पार्टनरशिप मिलेंगे, धन दान संपन्न रहेगा। यानी कुंभ राशि वालों के लिए भी ये बहुत अच्छा रहेगा। थोड़ा सा तबियत, पति या पत्नी के तबियत को लेकर थोड़ा सा चिंतित रहने का योग है। पार्टनरशिप्स में सोच समझ के काम करें। बाकी कुंभ राशि वालों के लिए ऑन टोटल बहुत अच्छा रहेगा, हर चीज हर फील्ड में उनको कामयाब मिलेगा। आखिर में अपना एक मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए यह संवत्सर अच्छा रहेगा, नया कामकाज होगा, घूमने फिरने का योग बहुत ज्यादा रहेगा। फॉरेन टूर जो करना चाहते हैं उनको फॉरेन टूर होगा। और जिन लोगों को समझो आ, अपना थोड़ा सा फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स करना है वो भी कर सकते हैं। और बाहर जाके जिन बच्चों को पढ़ाई करना है उनको भी योग बनेगा। नए कुछ प्रॉपर्टी गाड़ी के ऊपर खर्चा होने का योग है, लेकिन सोच समझ के करे तो अच्छा है। और खास करके मीन राशि वाले अपने तबियत पे ध्यान देना है, पेट संबंधी कोई इश्यू रहेगा तो उस पर ध्यान देना है। और घर में संपन्नता सुचिता आने के लिए हो सके तो क्या करना है, गुरुवार के दिन कोई भी गुरु के मंदिर जाके दर्शन करे, हनुमान चालीसा का पाठ करे, क्योंकि साढ़े साती का उनको पहला चरण चालू हुआ है। तो दर्शकों ये था अपना गुड़ी पाड़वा का विशेष कार्यक्रम। अपना बारह राशि वाले कैसा रहेगा और क्यों मनाया जाता है ये हमने संक्षिप्त में जाना। आ, मैं आशा करता हूँ सारे दर्शकों को ये समझ में आया हो। और पूरे मेरे बीसीएन की टीम की तरफ से मैं प्रभु से यही प्रार्थना करता हूँ, हमारे सारे बीसीएन के दर्शकों को नव वर्ष शोभन नाम संवत्सर गुड़ी पाड़वा का बहुत बहुत शुभकामना है। और हम सबके जीवन में परमात्मा भगवान हनुमान जी ने संपन्नता भरने दो, हमारे खुशियां दुगना करने दो, हमारे कष्ट मिटाने दो, यही परमात्मा के चरणों में प्रार्थना है।
जिस तरह आपने गुरुजी से जाना हर एक राशि वालों को इस बार इस नए वर्ष से कितना लाभ मिलने वाला है और जिनकी राशि में थोड़े बहुत संकट है तो गुरुजी ने बताया, तो आप उसे सुनिए और गुरुजी ने जो भी तिथि करने के लिए कही है आप उसे करिए। यकीनन ये साल आप सभी के लिए ढेर सारी खुशियाँ और देश के लिए भी ढेर सारी खुशियाँ लाने वाला है। तो इस सभी जानकारी के लिए गुरुजी का एक बार बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो जरूर गुरुजी के बताए गए हर बातों को ध्यान से सुनिए और उन्हें उपाय को करिए ताकि आपका ये साल ढेर सारी खुशियां आपके जीवन में भर दे। तो एक बार फिर से BCN NEWS की तरफ से आप सभी को गुड़ी पाड़वा की हार्दिक शुभकामनाएं। तो एक बार फिर दोबारा मिलेंगे ऐसे ही ज्ञान विशेष कार्यक्रम में, तब तक के लिए देखते रहिए BCN NEWS. नमस्कार।
नमस्कार।